पिछली मन की बात में मैंने आप लोगों से एक प्रार्थना की थी कि छुटियों में अगर आप कहीं जाते हैं और वहां का कोई यादगार चीत रहें तो इन के इंडिया हैश्टेक पर आप पोस्ट कीजिए जब मैंने कहा था तब मैंने सोचा नहीं था कि ऐसा जबर्जस्त परणाम मिलेगा लाखों लोगों ने फोटो पोस्ट किये ट्वीटर पे फेस्बुक पे इस्टा गाम में आप कि एक से बढ़कर एक द्रश्य देखने को मिले हैं भारत कितनी विविजताओं से भरा हुआ है स्थापत्य हो कला हो प्रकूती हो जहरने हो पहाड हो नदी हो समंदर हो शायद भारत सरकार ने भी कभी सोचा नहीं होगा कि टुरिजम की दुरुष्टी से लोग इतना बड़ा काम कर सकते हैं जो आप लोगों ने किया है और कुछ तो मुझे भी इतने भाग है कि मैंने भ मतना हो शायद जिन लोगों ने आंदर प्रदेश के बेलम के केवस का फोटो पोस्ट नहीं किया होता तो देश के कई लोगों के सायद उनको पता ही नहीं होता कि ऐसी कोई चीज हमारे देश में हैं मतना प्रदेश में और चा की फोटो हो हम राजस्थान को तो हमेशाला प सब्भूत काम हुआ है इसको हम आगे बढ़ाएंगे जारी रखेंगे दुनिया देखेगी हमारे देश्वासी देखेंगे हमारी नई पीड़ी देखेगी मेरे प्यारे देश्वासियों आपने मुझे प्रधानमंत्री तो बना दिया है लेकिन मेरे भीतर का एक इंसान कभी क कभार बाकि सब वदप्रतिष्ठाओं से हट करके अपने आप में खो जाता है 21 जून आंतरराष्टी योगा दिवस मैं कह सकता हूं कि मेरे मन को उसी प्रकार से अंदोलित कर गया जिस समय ये येन में मैंने विशे रखा था तब ऐसा ही लग रहा था जैसे चलो भई एक ब प्रश्च देखा जहां जहां सूरज गया जहां जहां सूरज की किरने गई दुनिया का कोई भुभाग ऐसा नहीं था जहां योग के द्वारा सूर्य का स्वागत न हुआ हो हम दाश्च का सकते हैं कि योग अभ्यास्वों की दुनिया में सूरज कभी ढलता नहीं है योग को दुनिया ने जिस प्रकार से पलक पावड़े विशाकर के सन्मानित किया सारे विश्व ने जिस प्रकार से अपने कंदे पर उठाया कौन हिंदुस्तानी होगा जिसको गर्व नहीं होगा मैं भी आनंद विभोर हो गया मन पुलकित हो गया और जब फ्रांस के लोग जिन के लिए सीन नदी और एफिल टावर भावती गवरोपुन प्रतीक है उन्होंने योगा करने के लिए उस स्थान को पसंद किया बराबरी का स्थान दे दिया नियूएर्ग में लोगोंने टाइम स्क्वेर पर योगा किये औस्ट्रेलिया सिडनी की बात हो तो उपरा होस का चीतना हमारे सामने आता है औस्ट्रेलिया के नागरीको ने औपरा होस के बराबरी में योगा को रख कर के वहीं पर योगा किया चाहे नौर्थ अमेरिका हो, सिलिकोन बिली हो, मिलान का डूमो कर्थरड हो, यह अपने आप में गर्व करने की बात और जब 21 जून को मैंने यूएन के सेकरेटरी जनरल सिमन बान की मून को यूएन हेड़कवाटर पर योगा करते देखा कितना आनन्द आया मुझे, उसी प्रकार से यूएन पिस्किपिंग फोर्स ने भी योगा का बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया भारत में भी सियाचीन पर, सफेद बर्फ की चादर पर हमारे जवान योगा कर रहे थे तो समुद्र में नौसेना के द्वारा, चारों तरफ जहां भी हमारे नौसेना के जहाज थे, योगा के कारकम हुए तो इनने तो ग्रिनीज बूक अप वर्ल्ड रकॉर्ड में अपना स्थान दर्च करवा दिया राजबत योगपत बन गया, मैं देश और दुनिया का रदे से आभारी हूँ और मैं कह सकता हूँ ये कोई कारकम के खातिर कारकम नहीं था ऐसा लग रहा था कि विश्व के हर कौने से एक नया आनन्द, एक नया उमंग, एक नया जुडाओ कुछ दिन पहले मैंने जब ट्वीटर पे वियतनाम से एक परिवार ने एक छोटे बच्चे का योगा करता हुआ फोटो ट्वीट किया था इतना प्यारा था फोटो वोग दुनिया भर में इतना प्रचलीत हुआ हर कोई उठे, बच्चे, गांव हो, शहर हो, डवलप कंट्री हो या डवलपिंग कंट्री हो, हर कोई जोड गया योग सच्चे अर्थ में दुनिया को जोडने का एक कारण बन गया मैं नहीं जानता हूँ इस गटना का कैसा अनालिसिस करेगा लेकिन एक बात मैं महसूस कर रहा हूँ, और हर भारत वासी घर्व अनुभव कर सकता है कि विश्व भारत को जानने के लिए बहुत उत्सुक है भारत के प्रती एक जिग्यासा बड़ी है वेल्यूज यहां के बरंपराएं, यहां के विरासत दुनिया जानना चाहती है हम सब का दाई तो है कि बिना लाग लपेट के हमारी यह जो विरासत है विश्व को हमने बाटना चाहिए विश्व को परिचित कराना चाहिए लेकिन यह परिचित हम तब करवा पाएं जब हमें हमारी विरासत पर गर्व हो कभी कभार हम इतने परिचित होते हैं कि अपनी चीजे इसमें क्या नया है ऐसा लगता है जैसे हमारी फैमिली वैल्यूज हमें पता नहीं है एक दुनिया के लिए भारत की फैमिली वैल्यूज यह बहुत बड़ी बात है क्यों न हम विश्व को हमारी परिवार प्रथा फैमिली वैल्यूज इससे परिचित करा है विश्व को अचमबा होगा मैं जुरू कहता हूँ अचमबा होगा ऐसी बहुत कुछ चीज़े हैं जो हमारे पुर्वजों ने हमें दी है और जो स्रेश्व हैं उस पर जगत का अधिकार है आंतर राश्वी योग दिवस की सफलता आनंद और संतोष के साथ एक नई जिम्यवरे लेके आई है यह हमारा दाइत्व बनता है कि विश्व को उत्तम योग शिक्षक हम दे यह हमारा दाइत्व बनता है कि योग की सभी परंपराओं को एक प्लेटफरम पर से जगत देख पाए मैं देश के नवजवानों को IT प्रोफेश्टरस को आग्रह करता हूँ आप सब नवजवान मिल जए उड़के रहे ओनलाइन योगा एक्टिविटी की कुछ योजना बनाई है योग से सम्मधित समस्ताओं का परिशे हो योग गुरुओं की जानकारी हो योग के समन में जानकारी हो योग सीखना हो योग टीचर चाहिए तो कहां से मिलेगा एक डाटा बेज तयार करना चाहिए और मैं मानता हूँ का आप कर सकते हैं चलो कहीं से तो कोई सरू करें ये भी एक नई शक्ति बन जाएगा मैं पिछले कुछ दिनों की घटनाओं के और नजरी से भी देखता हूँ काम करती सरकार दौडती सरकार एक बार लक्ष तय हो तो कैसे परणाम ला सकती हैं ये पिछली दिन हमने देखा है और जब चानों तरब निराशा थी यह हम न भूले कि एक साल पहले चानों तरब से एक ही स्वर सुनाई देता था कुछ नहीं होता आप कलपना कर सकते हैं सरकार में आयूश एक डिपार्टमेंट है कभी किसी का उस तरब ध्यान नहीं जाता दो-पांच साल में एक आद बार कही छोटी मुणी खबर अखबार में आ जाये तो आ जाये तना एक कौने में छोटा सा डिपार्टमेंट लेकिन योगा दिवस को उसने लीड किया और दुनिया में एक छोटे से डिपार्टमेंट ने इतना बड़ा काम आयूजित करके दिखाया अगर लक्ष शामने हो तो छोटी सी छोटी हिकाई भी कितना उत्तम काम करती है इसका नमूना है पिछले दिन के हमारे लोगों ने यमन में से आफ़द गरस्त लोगों को कैसे बचाया गंटों के अंदर भारत के लोग नेपाल पहुँचकर के मदद के लिए कैसे दोड़ पड़े काम करने वाली सरकार जब बैंक में जंदन एकाउंट खूल ले थे सारे मैदान में उत्रया है और कुछी समय में करोडों करोडों देश्वासियों को बैंक के साथ जोड दिया गद 15 आगस को मैंने लाल के लिए पर से स्कूलों में सोचालाई के बुलिया अपील की थे और मैंने कहा तक अगले 15 आगस तक हमने इस काम को पूर जो काम साट साल में नहीं हो पाया वो एक साल में करने का आवाहन करना वो बड़ा सहस्त हो था करीब साड़े चार लाग टॉइलेट बनाने थे लेकिन आज मैं संतोष के साथ कह सकता हूँ अभी तो 15 आगस आने की देरी है लेकिन पूरा तो नहीं हुआ लेकिन करीब करीब स्कूलों में टॉलेट बनाने के काम को लोगों ने पूरा किया मतलब सरकार लोग सरकारी मुलाजिम सब कोई देश के लिए काम करना चाहते हैं उसे सरवजन हिताए सरवजन सुखाए अगर हम संकल पर लेकर के चलते हैं तो सरकार भी दोड़ती हैं सरकार के लोग भी दोड़ते हैं और जनता जनारदन पलक पावड़े बिशा करके उनका स्वागत भी करती है यह मैंने अनुभव किया है और यही तो है जो देश को आगे बढ़ाने की सच्ची थाकत है पिछले मेहने हमने तीन जन सुरक्षा की योजनाओं को लॉंज किया था मैंने कलकत्ते से किया था इतने कम समय में बहुत ही सकारात्मक परणाम मिला है भारत में जन सुरक्षा की दुर्ष्टी से बहुत कम काम हुआ है लेकिन इन तीन योजनाओं की कारण एक बहुत बड़ा जम्प हम लगा रहे हैं इतने कम समय में दस करोड से भी ज़्यादा लोग इन जन सुरक्षाओं की योजनाओं में कहीं लेकिन हमें इसको और आगे बढ़ाना है मेरे मन में एक विचार आता है ये विचार मैं आपके सामने रखता हूँ अगस्त महिने में रक्षा बंधन का त्योहार आता है क्या हम सभी देशवासी रक्षा बंधन के त्योहार के पहले एक जवर्जस जन आंदोलन खड़ा करें और हमारे देश की माताओं बहनों को ये जो जन सुरक्षा योजनाओं है उसका लाब दे हमारे घर में खाना पकाने वाली कोई बहन हो या बरतन साप करने वाली बहन हो ये हमारे खेत में मद्दूर करने वाली कोई बहन हो ये हमारे परिवार में अपने हरी बहने हो क्या रक्षा बंधन के पवित्र को ध्यान में रखते हुए हम बारा रुपिय वाली या तिन सो तीस रुपिय वाली जन सुरक्षा योजनाओं जीवन भर के लिए अपनी इन बेहनों को गिफ्ट दे सकते हैं रक्षा बंधन की भाई की तरफ से बेहन को बहुत बड़ी गिफ्ट हो सकती है क्यों न हम रक्षा बंधन करके 2 करोड, 5 करोड, 7 करोड, 10 करोड देखे तो सही, कितनी बेहनों तक हम ये लाब पहुचा सकते हैं आईए मेरे साथ मिलकर के इस संकल्प को पूरा करने के लिए हम सब प्रयास करें मैं जब मन की बात करता हूँ तो कई सारे लोग मुझे सुझाओ भी भेजते हैं इस बार मानसून के लिए मुझे कुछ कहना चाहिए सेल सुझाओ बहुट लोग ने भेजए नागपूर के योगेश दान्डेकर, मैशूर के हर्षवर्धन जी, प्रविन नाड करनी जी, दिव्यान शुकुपता जी उन्होंने कहा कि मौनसून के लिए जुरूर आप मन की बात में कुछ बाते बताईए अच्छे सुझाओ उन्होंने भेजे हैं और वैसे भी ये मौसम मन को बड़ा प्रसंद करने वाला मौसम होता है और पहली बारिश तो हर कोई को किसी भी उमर में क्यों न हो वर्षा का मजा लेने का मन करता है ली हो सकता है बारिश में गर्म पोकोड़ों का वहजे का कौन का साथ साथ गरमा-गरम चाय का मजाद लेते होंगे लेकिन साथ साथ जिस प्रकार से सूरज की किरने जीवन देती हैं वैसे ही वर्षा हमारे जीवन को तकत देती है बुंद बुंद पानी का बहुत मुल्य होता है हमें एक नागरिक के नाते, समाज के नाते, बुंद बुंद पानी बचाने का स्वभाव बनाना ही पड़ेगा गाउं का पानी गाउं में रहे, शहर का पानी शहर में रहे, यह हमारा संकल्ब होना चाहिए पानी रोकने के लिए प्रयास करने चाहिए पानी रुकता है और अगर जमीन में वापिस जाता है, जमीन में रीचार्ज होता है, तो साल भर की हमारी समस्याओं का समाधान हो जाता है Rainwater Harvesting एक कोई नई चीज नहीं है, सद्यों से चली आ रही है चेक डेम हो, watershed development हो, छोटे तालाब हो, खेत तालाब हो, हमने बुंद बुंद पानी को बचाना चाहिए मैं हमेशा लोगों कहता हूँ का अगर मात्मा गांधी का जन्मस्थान, गुजरात में पौर मंदर अगर आप जाते हैं और मात्मा गांधी का घर देखने जाएंगे, तो 200 साल पुराने उनके घर के अंदर भुगर में टैंक है, जिसमें वर्षा का पानी सीधा सीधा महां जाने की विवस्ता थी और आप जाकर के देखोगे, मात्मा गांधी का जन्मस्थान देखने जाओगे तो जुरूर देखिए, 200 साल के बाद भी वह आज भी वहसा ही कारियरत है, और पानी साल भर जराबी खराब नहीं होता है, समुद्र के तटपे हैं पौरबंदर, लेकिन मीठा पानी वर्षा क पानी को संग्रह करके घर में रखा जाता था, उस समय भी इतनी कैर की आती थी, हम भी तो कर सकते हैं, और ये एक जनांदोलन बनना चाहिए, गाउँ गाउँ ये वागुस्तावल चाहिए, उसी प्रकार से हर्याली हमारे आँखों को कितनी भाती है, हरा भरा जीवन हमें कि कामाजिक संगठनों के द्वारा, युवकों के द्वारा बहुत बड़ी मात्रा में होने चाहिए, और मैं तो एक सुझाव देता हूँ, और मेरा प्रतेक्ष अनुभव है, बड़ा सफल अनुभव है, ये मेरी बिलकुल ग्रामिन टेक्नोलोजी है, आप जब पाउधा आगे भड़ेगा, विकास होगा, आप प्रोग करके देखिए, और पुराना मिट्टी का घड़ा तो मिली जाएगा, मैं तो किसानों को भी कहता रहता हूँ, आप अपने खेट के किनारे पर बाड लगाने के मज़ा है, पैड लगाईए, ये बास आई हैं कि बारिष पानी से बिमारिया बहुत फेलती है, नमी बढ़ जाने के कारण, बैक्टरिया पनपने लगते हैं, और इसके लिए साफ सभाई बहुत महत्वपूर्ण बन जाती है, स्वच्चता बड़ी महत्वपूर्ण बन जाती है, शुद्ध पानी पीने का आगरह आवश्यक रहता ह है, जादा तर लोग तो ऐस पानी पीते हैं, और उसके लाब भी होता है, यह बास ही है कि हम जितनी कैर करेंगे, बिमारी हमसे दूर रहेगी, पानी तो चाहिए, भरशा भी चाहिए, लेकिन बिमारी से बचना भी चाहिए, देशवासियों, अभी अभी हम लोगों ने तीन नई योजनाओं को लौच किया, खास करके शहरी जनों के लिए, हमारे देश में करीब पान सो छोटे मुटे शहर है, वेश्ट टू वेल्थ, कुडे कचरे से में भी संपति बन सकती है, फर्टिलाजर बन सकता है, इंटे बन सकती है, बिजली बन सकती है, गंदे पानी को भी शुद्ध करके खेतों में दुवारा उपयोग किया जा सकता है, उस अभियान को हमने आगे बढ़ाना है, अमरित योजना के तहट हम इस अभरों को जीवन जीने योग बनाना के लिए बड़ा भ्यान उठाया है, उसी प्रकार से दुनिया की पराभरी कर सके हैं एसा देशी तो होना चाहिए है, देश में दुनिया की बराभरी करे सके हैं से स्मार्ट सीटी होने चाहिए, और दूसरी तरब देश के गरीब से गरीब व्यक्ति को भी रहने के लिए अपना घर होना चाहिए और घर भी वो जिसमें बिजली हो, पानी हो, सौचाले हो, नस्दीक में पढ़ने के लिए स्कूल का प्रबंध हो 2022 में जब भारत आजादी के 75 साल मनाएगा, हम देशवासियों को घर देना चाहते हैं इन तीन बातों को लेकर के एक बड़ी योजना को आरंभ किया है, मुझे विश्वास हैं कि शहरी जीवन में बदलवाब लाने में ये सारी योजना काम आएगी मैं स्वायम तो सोशल मीडिया के द्वारा आप सब से जुड़ा रहता हूँ, लोगों से मुझे मिलते रहते हैं, सरकार के समन में अच्छी बुरी जानकारिया भी मिलती रहती हैं लेकिन कभी कभार दूर सुदूर गाउं में बैठा हुआ एक व्यक्ति भी, उसकी एकाद बात हमारे दिल को छुच जाती हैं, आप जानते हैं, सरकार के दरब से एक बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, कारकम चल रहा है लेकिन जब सरकार का कारकम कोई व्यक्ति, समाच, गाउं अपना बना ले, तो उसकी तागत कितनी भढ़ जाती हैं पिछले दिनों हरियाना के बीबीपूर गाउं के एक सरपंच, सिमान सुनिल जगलान जी, उन्हें एक बहुत बड़ा मज़ेदार इनिसेटिव लिया उन्होंने सेलफी भीत डॉटर, इसके स्परधा की अपने गाउं में, और एक माहोल ऐसा बन गया कि हर पिता को अपनी बेटी के साथ सेलफी निकाल करके सोशल मीडिया में रखने का मन कर गया, ये कलपन मुझे अच्छी लगी, उसके पीछे कुछ कारण भी है, हरियाना मे बालकों की तुलना में बालिकों की संख्या बहुत कम है, देश के करीब सो जिले ऐसे हैं, जिसमें भी ये हालत चिंता जनक है, हरियाना में सबसे ज़्यादा, लेकिन उसी हरियाना एक छोटे से गाउं का सरपंच, बेटी बचाव अभ्यान को इस प्रकार का मोड दे, तब मन को बहुत आनंद होता है, और एक नई आशा जगती है, इसलिए मैं अपनी प्रसनताथ व्यक्त करता हूं, लेकिन इस घटना से मुझे प्रेणा भी मिली है, और इसलिए मुझे आगरह करता हूं, कि आप भी अपनी बेटी के साथ, सेल्फी विट डॉटर, अपनी बेटी बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, इस विचार को ताकत देने वाला कोई डेगलाइन हो लिख करके दोगे, उत्तम पंक्ती लिख करके दोगे, वो किसी भी भाषा में हो सकती है, अंगरी जी हो, हिंदी हो, आपकी मात्रूपाइब हो, कोई भी भाषा हो, मैं उसमें से, ज आपकी बेटी की और आपकी, मैं रिट्वीट करूँगा, हम सब एक प्रकार से, बेटी बचाओ, बेटी भढ़ाओ, इस बात को जनांदोलन में परिवर्षा हो, जो काम हर्याना के गाउं, बीबीपूर से भाई सुनिल ने प्राणब किया, आओ हम सब मिलकर के उसको आगे बढ़ाएं, और मैं आप से आगरे करता हूँ, कि हैश्टेक, सेल्फी वीथ डॉटर, आप जुरूर पोस्ट कीजिए, आप देखिए, बेटियों की घरी मा, बेटियों का गवरव, बेटी बचाओ अभियान, कितना आनंद देगा, और यह जो कलंग है अमारे पर, वो आप योगा की प्रक्टिस चालू रख रहा हैं, आप देखिए, आपको इसका फाइदा नजर आएगा, और मैं अपने अनुभव से कहता हूँ, इस बात को आगे बढ़ाईए, अपने जीवन का हिस्सा बना दीजिए, इसको जरूर कीजिए, और वो बात, इंक्रेडिबल आप कहीं पर यात्रा करें, फोटो जुरूर भेजते रहिए, देश और देश के पास कितनी वीवित्ता हैं, एक मुझे लगा कि उसमें हैं हैंडिक्राप के समन्द में बहुत कम आया है, आप अपने इलाके के हैंडिक्राप को भीतो, इंक्रेडिबल इंडिया में पोस्ट कर सकते हों, ऐसे बहुत सी चीजें आपके नगर में बनती होंगी, गरीब लोग भी बनाते होंगी, चील जीन के पास हैं वह भी बनाते होगी, उसको भी बेच सकते हैं, हमें दुनिया में पहुच तरफ भारत के विष्यसदां को पहुच आएंधी हमने पास है, हम ज़रू मेरे प्यारे देश्वाश्यों आज बस इतना ही अगली मन की बात के लिए अगली बार मिलूंगा कभी कबार कुछ लोगों को लगता है कि मन की बात में मैं सरकार की बड़ी-बड़ योज रहा है गोशित करूं वो तो मैं दिन रात काम करता ही रहता हूं आप से तो हलकी फु मैं आना दाता है बहुत बहुत धन्यवाद